और इधर भोपाल में uma bharti जब पत्रकारों से बात कर रही थी तो उन्होंने साध्वी प्रज्ञा का टिकट कटने पर भी प्रतिक्रिया दी और कहा कि प्रज्ञा का टिकट कटने पर आ, हम लोगों के लिए ये बहुत हम लोगों ने दुख सहे हैं और प्रज्ञा दीदी की वजह से आज हम जेल में नहीं हैं। आ, उन पर हमारा नाम लेने का दबाव डाला गया, भगवा आतंकवाद केस में नाम लेने का उन पर दबाव डाला गया। प्रज्ञा जी इतना ही कहूंगी कि हम सबको क्षमा करें।
मैं उनको कभी भी कुछ बोलती नहीं हूँ, मैं उनका बहुत आदर करती हूँ। वो मेरे से उम्र में छोटी हैं, लेकिन मैं उनके चरण छूती हूँ और मैं उनकी किसी भी गतिविधि पर कुछ नहीं बोलती हूँ। मैंने तय किया है मैं इस महिला का जीवन भर सम्मान करूंगी, क्योंकि इन्होंने, हम लोग आज बाहर हैं और जेलों में हम उस समय पर नहीं गए जो मनमोहन सिंह की सरकार की जो मतलब षड्यंत्र था एक बहुत बड़ा, उसमें जिस प्रकार से साध्वी को मारा पीटा गया, कर्नल पुरोहित को, मेरे ख्याल से नाम उनका नाम पुरोहित ही था, कर्नल पुरोहित को जिस तरह से टॉर्चर किया गया, साध्वी को टॉर्चर किया गया और भी लोगों को टॉर्चर किया गया कि अभिनव भारत संगठन के साथ हम लोग जुड़े हुए थे गुप्त रूप से और हम देश में जगह जगह ब्लास्ट करना चाहते थे, तुम ये कबूल कर लो तो तुम बच जाओगी। उसने कहा आप मेरी खाल खींच लो, आप मुझे जिंदा जला दो, आप मेरी खाल में भूसा भर दो, मुझे मार डालो, लेकिन, और ये उसने नहीं बताया है मुझे, आपको नहीं पता, जो इंस्पेक्टर उस टीम में शामिल था वो इंस्पेक्टर मुझे कहीं मिला, तब मैं साध्वी को मिलने नासिक गई हूँ। फिर कोई मिलने भी नहीं जाता था उनसे, इसलिए वो जो करती हैं मैं पूरी तरह से उनका समर्थन करती हूँ। उनके।
और शैलेंद्र चौहान भोपाल से हमारे संवाददाता इसी खबर पर हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं, सीधे उन्हीं के पास चलते हैं। शैलेंद्र, कई मामलों पर uma bharti बोली हैं। सबसे पहले टिकट के को लेकर बात की और टिकट के लिए कह दिया उन्होंने कि मैं चुनाव नहीं लड़ने वाली। दूसरी तरफ उन्होंने एक प्रकार से दुख जताया कि pragya thakur का टिकट कट गया और इसके लिए सबको क्षमा वो करते हैं, ये भी वो कहती नजर आई।
देखिए, बिल्कुल आज जिस तरह uma bharti ने आज दो बातें स्पष्ट की, एक तो ये कहा कुछ समय पहले वो लगातार कहती आ रही थी कि मैं चुनाव लड़ना चाहती हूँ और इस बार फिर lok sabha जाना चाहती हूँ, लेकिन अब अचानक से उन्होंने खुलासा किया है कि उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा को भी पत्र लिखा है, मेल किया है और मैं चाहती थी कि वो सार्वजनिक करे कि मैंने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है, लेकिन अगर वो नहीं करेंगे तो मैं इस पत्र को सार्वजनिक कर दूंगी। इसके अलावा उन्होंने एक और नाराजगी जताई है प्रज्ञा सिंह ठाकुर का टिकट कटने पर। उन्होंने कहा है कि भोपाल से जो प्रज्ञा का टिकट कटा है उसका उन्हें काफी दुख है, क्योंकि pragya thakur ने जेल में जितनी यातनाएं सही, जितनी उनके साथ पुलिस ने बर्ताव किया, मनमोहन सरकार थी, इन सब जिस तरह से अन्याय हुआ, और पूरे मामले के बाद इस तरह पार्टी ने टिकट काटा, तो कहीं ना कहीं वो सहानुभूति दिखाती आई, वो ये कहती आई कि प्रज्ञा के साथ गलत हुआ है, वो वाकई में साध्वी हैं। तो कहीं ना कहीं इससे दोनों बातें हैं कि एक तो uma bharti का गुस्सा भी साफ नजर आया है क्योंकि वो खुद टिकट की दौड़ में थी, उनका टिकट कट गया।
जी। हम्म
अब हालांकि वो साफ कर रही कि मैं तो लड़ना नहीं चाहती हूँ, दो साल गंगा की सेवा करना चाहती हूँ। तो दूसरी बात उन्होंने संगठन के प्रति नाराजगी इस बात पर जता दी कि pragya thakur का टिकट।
उमा भारती इन दिनों उमा भारती इन दिनों क्या अपने आप को प्रासंगिक बनाने के प्रयास में लगी हुई हैं? क्योंकि हमको याद है कि बीते दिनों उन्होंने भोपाल में कहा था कि मुझे लग रहा है कि मैं मेरे स्टाफ से आखिरी बार मिल रही हूँ, उसके बाद गांव चली जाऊंगी। इसके बाद फिर वापस वो भोपाल आती हैं, पत्रकारों से बात कर ही रही हैं, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने जे पी नड्डा को कहा है कि उन्हों, मैंने उनको मेल किया था, मैं चाहती थी कि वो सार्वजनिक करें, अगर वो नहीं करेंगे तो मैं कर दूंगी। इसके मायने क्या हैं? अगर चुनाव नहीं लड़ना है तो ये सार्वजनिक करना न करना, इसके पीछे uma bharti क्या चाहती हैं?
हाँ, देखिए, अगर हम uma bharti के बयानों को लगातार देखें तो कहीं ना कहीं जब राम मंदिर अयोध्या वाले मुद्दे की बात आती है तो वो कहती है कि अब मैं घर जा रही हूँ। उसके बाद हालांकि उन्होंने सफाई दी कि मैंने ऐसा नहीं कहा था कि मैं अब भोपाल कभी नहीं लौटूंगी। आज भी अटकलें थी कि हो सकता है uma bharti कोई बड़ी घोषणा करे कि वो राजनीति से संन्यास वाली बात, हमने वो सवाल भी पूछा तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं संन्यास तो जो साध्वी वो ले चुकी हूँ, लेकिन राजनीति से संन्यास की बात से इनकार कर दिया। लेकिन एक बात और देखने में आई कि uma bharti लगातार इस तरह के विवाद देती या बयान या कहीं ना कहीं बयान देती रहती है जिससे वो सुर्खियों में बनी रहे। तो इसको लेकर अब अलग अलग तरह की कवायद चल रही है कि आखिर उमा जी का एक बार फिर से इस तरह सामने जो पत्र वाली बात की मैं सार्वजनिक कर दूंगी, ये सवाल भी उठा कि आखिर आपने ये बात, क्योंकि गौतम गंभीर पहले ही टिकट की घोषणा के पहले ही बोल चुके थे कि मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, इसी तरह जयंत सिन्हा ने बोल दिया कि मैं भी चुनाव नहीं लड़ूंगा। आपने जब टिकट सूची आ गई जहां से आप भोपाल से या जहां भी दावेदार थी, और उसके बाद आपने बात क्यों कही? तो उन्होंने कहा देखिए मैं तो पहले ही बोल चुकी थी कि मुझे चुनाव नहीं लड़ना है और इसी कारण मैं बात कर रही हूँ कि जे पी नड्डा इसको सार्वजनिक करें और नहीं तो मुझे पत्र सार्वजनिक करना पड़ेगा कि मैंने उनको पहले ही लिख दिया था कि मैं चुनाव नहीं।
ठीक है, करना पड़ेगा ये अगर वो कह रही हैं तो कहीं ना कहीं वो कुछ और पार्टी को संदेश शायद देने की कोशिश करती हैं नजर आई। बहुत शुक्रिया आपका इस जानकारी के लिए। बढ़ते हैं आगे और बात अगली खबर।